गुड मॉर्निंग बच्चों। तो हमारे पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा हुआ है कि Dadi Maa के घर के सदस्य कौन थे। आपको पता चल ही गया है कि Dadi Maa के साथ नीलू चिड़िया और चिंकी चूहिया ये Dadi Maa के सदस्य, घर के सदस्य बताए गए हैं। थोड़ा समय बीतने के बाद नीलू चिड़िया और चिंकी चूहिया दोनों को दो दो बेटों का उपहार मिला हुआ है। Dadi Maa ने नीलू चिड़िया के बच्चों का नाम टीनू और मीनू रख दिया है और चिंकी चूहिया के बच्चों के नाम चुस्कू और मुस्कू रख दिया है। चारों बच्चे Dadi Maa के घर आंगन में दौड़ रहे हैं, खेल रहे हैं, मज़े से रहते हैं। आपस में कभी-कभी वो झगड़ा भी करते हैं। तभी Dadi Maa उनको एकता के लाभ जो है वो गिनाती है या समझाती है। इस प्रकार एक बार नीलू और उसके दोनों बच्चे टीनू और मीनू और उनके अन्य साथी चिड़े और चिड़िया जब दाना चुगने के लिए गए हुए हैं, उस समय उन पर एक मुसीबत या संकट आ गया है और सबने मिलकर उस संकट का सामना किस प्रकार कर दिया है, आओ हम इसके बारे में जानकारी हमारे आज के इस वीडियो में लेने वाले हैं। तो बच्चों, हमने यहाँ तक देखा हुआ है कि मुनमुन जो है वो उलझ कर रह गई। अरे मैं फंस गई, वह चिल्लाई और वह उसने चिल्लाकर क्या बताया है कि अरे मैं फंस गई। नीलू ने उसकी पुकार सुनी, दूसरी चिड़ियों ने भी बात सुनी और जैसे ही वो चिल्लाई है तो नीलू ने उसकी पुकार, पुकार अर्थात आवाज़ सुनी और दूसरी चिड़ियों ने भी वह बात सुनी। नीलू उसके पास जाने लगी पर उसकी भी रही बेचारगी और नीलू उसके पास जाने लगी उसकी सहायता करने के लिए, लेकिन उसकी खुद की भी बेचारगी रही है। बेचारगी रहना मतलब वो अपनी खुद की भी सहायता या मदद नहीं कर पाई। तब वह बात समझ पाई, फिर चिचिया कर चिल्लाई और तब वह पूरी बात समझ पाई है और फिर चिचिया कर चिल्लाई है, बोली अरे हम सब उलझ गए हैं। और उसने क्या बताया है कि अरे हम सब इसमें उलझ गए हैं, बहेलिए के जाल में फंस गए हैं और बहेलिया ने जो जाल बिछाया है उसमें हम फंस गए हैं। बहेलिया चिड़ीमार जो होता है, चिड़ियों को पकड़ने वाला जो है उसे बहेलिया कहा जाता है। बहुतेरे उन्होंने यत्न किए, बहुतेरे बहुत ही उन्होंने उसमें से बाहर निकलने की कोशिश की है या प्रयत्न किए, निकल न सके, उलझ गए, लेकिन फिर भी वह बाहर नहीं निकल सके, उलझ ही गए। चिड़ी चिड़िया हुए उदास, खत्म हुई घर जाने की आस। और फिर चिड़ी चिड़िया जो है वो उदास हो गए हैं और घर जाने की इच्छा या आस जो थी वो उनकी खत्म हो गई है।
सभी के हो रहे थे हाल बेहाल और सभी के हाल बेहाल हो रहे थे। आ आ रहा था बच्चों का ख्याल और उन्हें अभी अपने बच्चों का ख्याल ख्याल आना मतलब बच्चे याद आने लगे थे। बुरी बातें वे सोचने लगे और उनके मन में अभी बुरी बातें जो है वो आ रही थी कि कभी शायद हम इस बहेलिए द्वारा बिछाए हुए जाल में से बाहर निकल ही नहीं सकते हैं। सिसक सिसक कर रोने लगे और सिसक सिसक कर अपने मन ही मन वो रो रहे थे। नीलू, टीनू, मीनू थे एकदम शांत, लेकिन नीलू, टीनू और मीनू एकदम शांत थे। हालाँकि चिंता से थे वे भी क्लांत। हालाँकि देखने जाएँगे तो चिंता से वे भी क्लांत थे। क्लांत होना मतलब थके हुए थे। फिर Dadi Maa की सीख सुनाई और फिर उन्होंने Dadi Maa की सीख जो है वो सुनाई है। दी उन्हें एकता की दुहाई। एकता की दुहाई देना मतलब यूनिटी के लिए या एक दूसरे की मदद करने के लिए उन्होंने एक दूसरे को पुकारा है। मुनमुन थी उनकी हमजोली। ये मुनमुन जो है, जो पहले से ही उसमें उलझ गई थी, जिसको सबसे पहले ध्यान में आया था कि वह इस जाल में उलझ गई है, वह उनकी हमजोली थी। हमजोली होना मतलब साथिन थी। तुनक कर वह यो बोली, तुनक कर, तुनक कर बोलना मतलब चिढ़कर वह यो बोली, हम में एकता है, लड़ नहीं रहे हैं। उसने क्या बताया है कि हम में पहले से ही एकता है, हम आपस में लड़ नहीं रहे हैं, हार गए हैं, जाल में फंसे हुए हैं। हम हार गए हैं और बहेलिया द्वारा बिछाए हुए जाल में फंसे हुए हैं। चाहे कितनी भी एकता रखो, पर धरा है जब कुछ ना कर सको। चाहे कितनी भी एकता रखो, पर धरा है। किस बात को हमें धर के रखना है या पकड़ के रखना है कि जब हम कुछ कर ही नहीं सकते हैं। टीनू बोली, बस इतने में ही डर गई, हम ज़रूर जीत जाएँगे। और तब टीनू ने क्या बताया कि बस इतने में ही आप डर गई, हम ज़रूर जीत जाएँगे, एकता की ताकत दिखाएँगे। हमें जो एकता है उसकी ताकत जो है वो हमें हम दिखाएँगे। मुनमुन बोली, आखिर चाहते हो कैसी एकता, तनिक खोलो अपनी अक्ल का पत्ता। और आखिर उसने बताया है कि आखिर चाहते हो किस तरह की एकता चाहते हो, तनिक अपने अक्ल का पत्ता जो है वो खोलो, या जो भी तरकीब या जो भी योजना है वो ज़रा हमें खोलकर बता दो। टीनू ने समझाई युक्ति। और फिर टीनू ने जो भी युक्ति थी, जो भी योजना थी, वो उन्हें समझाई है। तो बच्चों, अभी आपके सामने जो चित्र प्रस्तुत हुआ है उसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह बहेलिया ने जाल बिछाया है और सारे चिड़े चिड़िया उस बहेलिए के जाल में फंस गए हैं और अपने आप को उसमें से बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। आप उस चित्र में देख सकते हैं। उससे मिल सकती थी मुक्ति। योजना सबके मन को भाई। और टीनू ने जो योजना समझाई है उससे सबको मुक्ति मिल सकती थी। उसकी यह योजना जो है वो सबके मन को भाई है। भाना मतलब पसंद आ गई। उसमें थी सबकी भलाई और उसमें ही सबकी भलाई भी थी। टीनू बोली, मीनू कहेगी एक दो तीन चार, उड़ने को रहेंगे तैयार। और टीनू ने क्या बताया है कि जैसे ही मीनू कहेगी एक दो तीन चार, हम सब तभी उड़ने के लिए तैयार रहेंगे। हम एक साथ उड़ पड़ेंगे, एक ही दिशा में चलेंगे। और हम सब एक साथ ही उड़ पड़ेंगे और एक ही दिशा में चलेंगे। सब हो गए होशियार, सब तैयार हो गए हैं, उड़ने को थे वे तैयार। और इस तरह वो अभी उड़ने के लिए तैयार हो गए हैं। मीनू बोली, एक दो तीन चार, उड़ चले सब पंख पसार। और जैसे ही मीनू ने बोला है एक दो तीन चार, उड़ चले सब पंख पसार, अपने पंख पसार कर सब उड़ने के लिए तैयार हो गए। जाल सहित वे उड़ लिए और जाल के साथ वे उड़ लिए। मन में आशा और विश्वास लिए। आज उनके मन में अभी आशा है और विश्वास है। कौन सी आशा और विश्वास था कि जिस जाल को वो उड़ा कर लेकर गए हैं उसमें से या उस संकट में से वो बाहर निकल सकते हैं। गजब की एकता थी उन सब में। गजब, एक अनोखी, एक अलग सी एकता उन सब में थी। उमंग हिलोरे ले रही थी मन में। और उमंग, उमंग मतलब कुछ करने की इच्छा जो है वो उनके मन में हिलोरे ले रही थी। बहेलिया ठगा सा रह गया। और बहेलिया जो है वो ठगा सा रह गया। ठगा सा रहना, चकित रह गया है। सोच रहा था पंछियों ने यह क्या किया। और वह अपने मन में क्या सोच रहा है कि पंछियों ने यह क्या किया।
क्या करता वह बेचारा, लेकिन कुछ भी नहीं कर पाया। एकता के आगे था हारा। और वह कुछ भी नहीं क्यों कर पाया? क्योंकि वह एकता के आगे हारा हुआ था। चिड़ी चिड़िया तनिक न सकुचे, सीधे Dadi Maa के घर पहुँचे। चिड़ी चिड़िया जो है वो तनिक ज़रा भी नहीं सकुचे। सकुचे मतलब उन्होंने ज़रा सा भी संकोच नहीं किया है, सीधे वे Dadi Maa के घर पर पहुँचे। चिंतित दादी बैठी मुँह लटकाए, बुरे विचार मन में आए। और वहाँ Dadi Maa जो है वो चिंतित थी, उदास हो गई थी और अपना मुँह लटकाए वो वहाँ बैठी हुई थी। उसके मन में भी बुरे विचार आ रहे थे। चिंकी की आँखों में आँसू थे और चिंकी की आँखों में भी आँसू थे। उदास हो रहे थे चुस्कू मुस्कू, और चुस्कू मुस्कू जो है वह भी उदास हो रहे थे। Dadi Maa का चरखा शांत, सबका मन हो रहा था क्लांत। और Dadi Maa का चरखा जो है, चरखा जिस पर धागा बनाया जाता है, वह यंत्र जो है उसे चरखा कहा जाता है। तो यह चरखा जो है Dadi Maa का, वह शांत था और सबका मन जो है वह क्लांत हो गया था। क्लांत होना मतलब थक गया था। अचानक कलरव हुआ आँगन में, और अचानक कलरव होना, पंछियों की आवाज़ जो है वो आँगन में सुनाई दी। सबने देखा आनन फानन में, और सबने आनन फानन में शीघ्रता के साथ सबने देखा। चिचिया रहे थे पक्षी बहुत सारे, और बहुत सारे पक्षी जो है वो चिचिया रहे थे। उनमें थे नीलू टीनू मीनू प्यारे, और उनमें नीलू भी है, टीनू और मीनू तीनों थे। विचित्र हाल उनका देखा, और उनका एक विचित्र सा हाल जो है, अलग सा हाल जो है वो देखा गया है। अनेक थे पर था उनमें एका। देखने से अनेक दिखाई दे रहे थे, लेकिन फिर भी ऐसे दिख रहे हैं कि सब एक साथ है। एक साथ आँगन में उतरे, मानो मित्र हो गहरे। और एक साथ Dadi Maa के आँगन में उतर गए हैं, मानो मित्र हो गहरे। चिंकी उधर पहुँची, Dadi Maa ने की गर्दन ऊँची। फिर चिंकी जो है वो उधर पहुँच गई है और उसी समय Dadi Maa ने अपनी गर्दन जो है वो ऊँची कर दी। खटिया पर बैठी थी वह भोली, और वह कहाँ बैठी हुई थी? खटिया पर बैठी हुई थी। देख उन्हें वह यो बोली, बहुत देर से आई हो नीलू आज, खैरियत तो है, क्या हुआ था काज? और उन्हें देखकर Dadi Maa ने पूछा है कि बहुत देर से आई हो आज, खैरियत तो है, सब कुछ अच्छा है, आज इतनी देर क्यों हो गई?
नीलू ने हाल सुनाया। नीलू ने वहाँ जो भी बात हो गई थी वह सारी बात जो है वो Dadi Maa को सुनाई। Dadi Maa को सब बतलाया और उसने Dadi Maa को सब बतलाया है। यो पहुंची पंछियों की टोली, Dadi Maa हंसी और बोली। और इस तरह पंछियों की टोली जो है वो यहाँ पहुंच गई है। Dadi Maa हंस गई और हंसते हंसते उसने बताया है, टीनू मीनू है समझदार, तभी तो किया खबरदार। और Dadi Maa ने क्या बताया है कि टीनू मीनू जो है वो बहुत ही समझदार है, तभी तो उसने सबको खबरदार किया है। खबरदार करना मतलब सबको सावधान किया है। जान तुम्हारी बच गई है, यही अच्छी बात हुई है। और जान जो है वो तुम्हारी बच गई है और आपके लिए यही अच्छी बात है। सच है जान हमारी बची, पर अभी भी है जाल में फंसी। क्या बताया है कि सच है कि हमारी जान जो है वो बची हुई है, पर अभी भी जाल में हम फंसे हुए हैं। तनिक हमें संभालो, इससे बाहर निकालो। तनिक जरा सा हमें संभालो और इससे हमें बाहर निकालो। Dadi Maa तब मुस्काई, राज की बात उन्हें बताई। और तभी Dadi Maa जो है वो मुस्काई है। मुस्काई मतलब मुस्कुराना, और राज की बात, राज की बात मतलब रहस्य वाली बात जो है, जो किसी को पता नहीं होती है, वह बात Dadi Maa ने उन्हें समझाई है या बताई है।
तो बच्चों, आज का यह वीडियो हम यही समाप्त करते हैं। इस पाठ के आगे की जानकारी हम हमारे अगले वीडियो में प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।